हरिओम प्रिय दर्शकों, यदि आपकी कर्क राशि है तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि सितंबर का महीना कर्क राशि वालों के लिए kaisa rahega और ये राशिफल आपके चंद्र राशि के आधार पे है। आइए जान लेते हैं सबसे पहले नवग्रहों की स्थिति। तो आपके प्रथम भाव में शुक्र विराजमान है, तो द्वितीय भाव में आपके सूर्य और बुध विराजमान है, तृतीय में मंगल, चतुर्थ में केतु और अष्टम भाव में शनिदेव और आपके दसम भाव में राहु और गुरु। तो ये है ग्रहों की स्थिति। तो नवग्रह आपको क्या रिजल्ट देंगे और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपका स्वास्थ्य kaisa rahega, आपका करियर, लव पार्टनर के लिए, लाइफ पार्टनर के लिए, मैरिज लाइफ और स्टूडेंट के लिए कैसा समय रहेगा, व्यापारियों के लिए कैसा समय रहने वाला है। तो आइए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि स्वास्थ्य आपका kaisa rahega. तो स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखा जाए तो चंद्रमा यहाँ अधिपति बन रहे हैं और शुक्र विराजमान है। तो स्वास्थ्य को लेके ना तो बहुत अच्छा ना तो बहुत खराब कहा जाएगा, क्योंकि चंद्रमा की स्थिति हमेशा सवा दो दिन में ही बदलती रहती है, तो इसलिए कभी अच्छा तो कभी खराब। तो आप थो, आपको थोड़ी सावधानी रखनी होगी। अपने स्वास्थ्य में खान पान का संयम रखना बेहद ज़रूरी होगा, क्योंकि हमारा स्वास्थ्य सबसे ज़्यादा खान पान से ही प्रभावित होता है। अब बात कर लें स्टूडेंट की, तो स्टूडेंट के लिए देखा जाए तो यहाँ पर मंगल की राशि है और मंगल तृतीय भाव में है, तो बहुत ज़्यादा श्रेष्ठ नहीं कहा जाएगा। और देवगुरु बृहस्पति भी दसम भाव में विराजमान है राहु के साथ में, तो ये स्टूडेंट को बहुत अच्छा नहीं कहा जाएगा। हाँ, यहाँ कड़ी मेहनत यदि करने के लिए आप तैयार हैं और थोड़ा जल्दबाजी में कोई निर्णय ना लें तो फिर स्थितियाँ आपके पक्ष में लास्ट में अंतोगत होती हुई दिखाई देंगी, क्योंकि कर्म ही एक ऐसा सूत्र है, ऐसा उपाय है कि जिसके बल पे हम भाग्य को भी बदल सकते हैं। और लव पार्टनर की बात करें तो लव पार्टनर के लिए समय श्रेष्ठ है। लव पार्टनर के लिए बहुत अच्छा समय है, क्योंकि लग्न में ही शुक्र का होना तो और भी ज़्यादा स्थितियाँ आपके लिए मजबूत हो जाएंगी, क्योंकि <clears throat> जब लग्न में शुक्र हैं और सप्तम भाव में दृष्टि डालेंगे तो आपके स्वभाव में ही कहीं ना कहीं विपरीत के प्रति आकर्षण होगा। तो जिन जिन लोगों का ब्रेकअप हो गया था तो पैचअप होने की स्थिति बनेगी। हाँ, ये ज़रूर है कि थोड़ा सा सावधानी बरतनी होगी, क्योंकि शनिदेव की राशि है आपके सप्तम भाव में, थोड़ा सावधान रहना होगा, जो कि पंचम भाव से विचार होता है लव पार्टनर का, परंतु मंगल की स्थिति श्रेष्ठ नहीं है बहुत ज़्यादा, तो इसलिए जल्दबाजी नहीं करना है। बाकी लव पार्टनर के लिए समय कहा जाए तो बेहतर है, गोल्डन समय कहा जाएगा। हाँ, ये ज़रूर है कि शुक्र की जो स्थितियां हैं बहुत चेंज हो रही हैं, कभी अस्त उदय ऐसा करके ये यहाँ विराजमान है, क्योंकि बकरी हो चुके हैं। तो बकरी होने के बाद, ये पिछले महीना बकरी हुए थे, तो बकरी होने के बाद कहीं ना कहीं आपको जो कमी दिखाई दे रही थी अब उसमें परिवर्तन आएगा।
तो लव पार्टनर के लिए बहुत श्रेष्ठ समय कहा जाएगा। और आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं लाइफ पार्टनर की, मैरिज लाइफ की। तो मैरिज लाइफ की स्थिति देखी जाए तो बहुत श्रेष्ठ नहीं है। मैरिज लाइफ कहीं ना कहीं डिस्टर्ब दिखाई दे रही है, क्योंकि इस समय वाद विवाद होना, जैसे शुक्र का प्रथम भाव में बैठना और उनकी दृष्टि पड़ना, तो थोड़ा मन जो है तो घूमता रहता है यहाँ वहाँ और विपरीत के प्रति आकर्षित हो जाता है। तो जब विपरीत के प्रति आकर्षित मन होगा तो दाम्पत्य जीवन में तो वाद विवाद होना, झगड़े होना और स्वाभाविक बातें हो जाती हैं। और साथ में शनिदेव यहाँ अधिपति बन रहे हैं और वो अष्टम भाव में जाके बैठे हैं, तो दाम्पत्य जीवन मैरिज लाइफ में संघर्ष होना निश्चित ही है। बस ज़रूरत है अपने मन को स्थिर रखिए, भगवान की सेवा में लगाइए, ना कि विपरीत के प्रति आकर्षित होइए। हम उपाय भी जानेंगे लास्ट में। तो दाम्पत्य जीवन में बेहद सावधान रहने की ज़रूरत है। आइए आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं व्यापारियों की। तो व्यापारियों के लिए भी समय बहुत श्रेष्ठ नहीं है, इस समय संघर्ष की स्थिति बनी हुई है। हाँ, ये ज़रूर है कि जो लोग शुक्र से संबंधित व्यापार कर रहे हैं उनके लिए थोड़ा राहत की स्थिति रहेगी। शुक्र कहीं ना कहीं अपना प्रभाव देंगे, जैसे सफ़ेद चीज़ों का हो गया, कपड़ों का हो गया, या ब्यूटी पार्लर से संबंधित काम हो गया, ऐसे जो व्यापार हैं उनमें थोड़ा स्थितियां सामान्य रहेंगी। बहुत अच्छी तो नहीं कही जाएंगी पर सामान्य कही जाएंगी। बाकी देखा जाए तो वहाँ पर व्यापारियों को थोड़ी संघर्ष करना पड़ सकता है। अब हम बात कर लेते हैं आगे करियर की। तो करियर की स्थिति देखें तो यहाँ पर मंगल ही अधिपति बन रहे हैं, पर देवगुरु बृहस्पति और राहु विराजमान है। तो मंगल की स्थिति तृतीय भाव में है और ये नवम भाव भाग भाव में दृष्टि डाल रहे हैं। तो यहाँ पर ज़रूरत है कि थोड़ा मेहनत करने से पीछे आप ना हटें, आलस्य ना करें, तो फिर करियर में आपको सफलताएं मिलेंगी, धन लाभ भी होगा। क्योंकि मंगल जहाँ बैठते हैं उनका जहाँ जहाँ प्रभाव, चाहे दृष्टि का प्रभाव हो चाहे विराजमान हो, तो वहाँ पर थोड़ी जल्दबाजी करवाते हैं। तो जल्दबाजी नहीं करना है, कोई निर्णय नहीं लेना जल्दबाजी में, गंभीर होके निर्णय लेना। वैसे भी यहाँ पर राहु भी बैठे हैं, इसीलिए थोड़ा करियर में स्थितियाँ बेहतर कही जा सकती हैं, परंतु यदि आप धैर्य रख सकें और हर एक काम को पूरे लगन से कर सकें। देखा जाए तो यह सितंबर का महीना कर्क राशि वालों के लिए बहुत श्रेष्ठ नहीं कहा जाएगा। यहाँ पर सावधानी बरतना बेहद ज़रूरी होगा। हर एक कहते हैं ना कि हर एक पग फूक फूक के रखना बेहद ज़रूरी है।
हाँ, ये ज़रूर है यदि आपके कुंडली में ग्रहों की स्थिति मजबूत हुई तो फिर ये आपके पक्ष में जाता हुआ रिजल्ट दिखाई देगा, और गोचर का भी प्रभाव 50% होता है, तो इसलिए स्थितियाँ सामान्य बन जाएंगी फिर। तो यदि आप जानना चाहते हैं कि आपकी जन्म कुंडली के अनुसार ये गोचर का क्या प्रभाव होगा, तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं, जिससे हर एक महीने आपको जानकारी व्हाट्सएप के थ्रू दी जाती है और उसके लिए आपको मेंबरशिप मिल जाएगी, सदस्यता मिल जाएगी हमारी, और उसके कुछ चार्ज लगते हैं, तो आप जानकारी व्हाट्सएप करके ले सकते हैं या चैनल में वीडियो है उसे भी देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन में भी वीडियो डाल देंगे। तो अब हम जान लेते हैं उपाय। तो उपाय के दृष्टिकोण से देखें तो शनिदेव की जो है तो बहुत ज़्यादा समस्या है, क्योंकि संघर्ष जीवन में शनिदेव सबसे ज़्यादा आपके कर रहे हैं। तो आपको ज़रूरत है राम दरबार की सेवा, उसमें हनुमान जी की भी सेवा हो जाएगी, राम जी की भी और माता लक्ष्मी की, क्योंकि सीता माता हैं तो लक्ष्मी जी हैं तो उनकी भी सेवा हो जाएगी। तो कुल मिला के यदि आप राम दरबार की सेवा करते हैं तो आपके लिए बहुत बढ़िया समय ये बन सकता है, क्योंकि जब हम भगवान की शरण में होते हैं तो भगवान हमारी रक्षा करते हैं। तो बस यही उपाय है सबसे बड़ा आपके लिए, और इसके अलावा आप कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। और जब जैसे अब राम दरबार की सेवा करेंगे तो हनुमान जी की सेवा होगी और शनिदेव संघर्ष से बचा लेंगे, शनिदेव के संघर्ष से। इस चैनल में इसी तरह की वीडियो मिलती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर लें और लोगों के साथ शेयर भी करें, जिससे उनको भी जानकारी प्राप्त हो सके, उनको क्या उपाय करना चाहिए जिससे सितंबर का महीना उनके लिए बेहतर हो सके। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।